तुमने टाइटल तो पढ़ ही लिया होगा। You need to hit the rock bottom. What is this rock bottom? Rock bottom is basically hitting failures. अब तुम कहोगे भाई ये नेगेटिव वे में तू क्यों जा रहा है, हमें नेगेटिव चीजें क्यों बता रहे हैं कि हमें फेलियर से पास होना चाहिए। हमारा तो विनर्स की जिंदगी जीनी है ना हमें, तो हम फेलियर से क्यों नहीं गुजरे? Failure shouldn't be our familiarity. हमें फेलियर से दूर रहना पड़ेगा, यही तुम्हारी गलती है। और अगर तुम इस गलती को सोचते हो तो आज मैं तुम्हारी हेल्प करने वाला हूं। You need to hit rock bottom. What does it mean? तुम्हें अपनी जिंदगी में जो भी कठिनाइयां है ना, उनके एकदम निचले स्तर तक जाना है, हार्डेस्ट लेवल तक। एंड अगर तुम हार्डेस्ट लेवल तक नहीं पहुंच रहे हो ना, तुम गलती कर रहे हो। आज मेरा पेपर था, पता है, एंड uh, मैं एक्सपेक्ट कर रहा था मेरा पेपर बहुत अच्छा जाएगा, नहीं गया। एक्सपेक्टेशंस जो थी वो मेरी कंप्लीट नहीं हुई एंड मेरा पेपर इतना वाहियात गया है ना, पास के लाले भी पता नहीं। क्या मैंने उसके लिए पढ़ाई नहीं करी थी? मैंने करी थी। मैं लाइब्रेरी जा रहा था, चार चार आठ आठ घंटे पढ़ के गया था, ठीक है, and I still failed. Why? Because of lack of something. कुछ ना कुछ तो कमी रह गई होगी। पर क्या मैं इस बात पर रोता रहूंगा? मैं सोच रहा था यार, पता है जब भी मैं दुखी होता हूं ना, मैं किसी बात के बाद को पकड़ लेता हूं और उसे निचोड़ देता हूं, गंदा वाला सोचता हूं उस बारे में। And I was like, I am grateful for this bro. जो हुआ अच्छे के लिए हुआ। I am grateful that I was able to experience that not so good paper, ठीक है। अगर शायद मैं उसे एक्सपीरियंस नहीं करता ना, मेरा पेपर अगर अच्छा जाता तो शायद ये वीडियो बन भी नहीं रही होती। मैं एक और दिन स्किप कर देता बिना वीडियो बनाए। एंड अभी कुछ साढ़े बारह कुछ हो रहे हैं and I was about to sleep. मेरे दिमाग में आता है यार वीडियो बनानी पड़ेगी, because I experience this hitting rock bottom thing. Now what is this? तुम्हारी लाइफ में जब भी तुम एक झटका, तुम्हें झटका मिलता है ना, तुम्हें कुछ एक नया एक्सपीरियंस मिलता है, एक नया तजुर्बा मिलता है। वो तजुर्बा सबसे बेस्ट होता है ब्रो। तुम्हें लोग बताते होंगे कि learn from other people's mistakes, ठीक है। A smart person learns from his own mistakes and a smarter person learns from other people mistakes. ऐसा कुछ बताते होंगे। ऐसा कहीं कहीं हद तक सही है, पर for the most of the part you have one life and that one life teaches you a lot of things. There is a reason कि बड़े बुजुर्गों को हमारे कल्चर में सर पे चढ़ाकर रखते हैं, क्योंकि उनके पास वो एक चीज है ब्रो, वो एक चीज है, वो है एक्सपीरियंस।
Time heals everything, experience shows you everything. तुम्हें अपने आप को ट्रबल में डालना है। अगर तुम्हारी बॉडी, अगर तुम ट्रबल वाले एक्सपीरियंस करोगे ना, उन्हें तजुर्बे देखोगे, उन्हें चखोगे, your life will be different. लिख के ले लो, मैं तुम्हें लिख कर दे सकता हूं ये चीज। अब ये लेवल्स भाई कैसे करनी है हमें, हार्ड लेवल पे कैसे अपने आप को ऑपरेट करवाना है। तुम देखोगे जब भी तुम गेम खेलते हो ना, जो असली मजा आता है ना, हार्ड लेवल को कंप्लीट करने में आता है। तुम्हारी लाइफ एक गेम है जिसके कंट्रोलर तुम हो, जिसके राइटर तुम हो, जिसके प्रोड्यूसर तुम हो, जिसके पब्लिशर तुम हो, जिसके गेम डेवलपर तुम हो। तुम अपने आप को डेवलप कर रहे हो brother. Your life is a game. तुम रियल लाइफ जीते जी रहे हो, और इसमें जो हर चीज कर रहे हो ना, वो सिर्फ तुम कर रहे हो। You are the main character. अब तुम पता है क्या कर रहे हो, तुम अपने आप को कंफर्ट में डाल रहे हो। तुम सारा दिन <laughs> फोन चलाते रहते हो, तुम सारा दिन <laughs> मुट्ठी मारते पेलते हो, एंड that मुट्ठी is stopping you from doing your goals. तुम्हें अपने आप को आग में झुलसाना पड़ेगा। अगर तुम खाने को आग में डालते हो तभी जाके खाना अच्छा स्वादिष्ट बनता है, नहीं तो कच्चा खाना खा के मर जाएगा बंदा। तुम्हें अपने आप को पेन देना पड़ेगा bro. You will have to go through pain, suffering, तब जाकर तुम्हें कुछ मिल पाएगा। और तुम्हें जो लाइफ में फेलियर्स आ रहे हैं ना, बी ग्रेटफुल फॉर देम। भाई आ तो रहे हैं फेलियर्स, बड़ी बात है फेलियर्स आना भाई। खुश रहो, भगवान से खुशी करो कि आज मैंने ये चीज देखी, कल को मेरे को नहीं देखनी पड़ेगी। Once you hit that rock bottom ना, तुम्हें रास्ता फेमिलियर हो जाता है। एंड फिर तुम्हें पता होता है कि भाई अब मैं इतना नीचे गिर चुका हूं, मेरे को अब यहां से उठना ही है, इससे नीचे जा नहीं सकते। अब तुम आसपास देखते हो कोई बंदे का बहुत अच्छी लाइक चल रहा होता है, किसी बंदे के साथ बुरा हो ही नहीं रहा होता। They have not experience that rock bottom. और तुम्हारी लाइफ में तुम जितना ज्यादा लेट रॉक बॉटम फेस करोगे ना, उतना ही ज्यादा गहरा खतरनाक होगा। तो you have experience it early भाई मेरे, that's good. Be grateful, कृतज्ञता दिखाओ, आभार व्यक्त करो उसके लिए। कोई भी चीज तुम्हें दिख रही है, be grateful for it and trust me भाई, बहुत अच्छा होगा। That's what I wanted to tell you. मेरे पास ज्यादा कुछ बोलने को नहीं है, स्क्रिप्ट विक्रिप्ट मैं रखता नहीं हूँ। दिल की बात थी तो मैं बता दी। देखो मेहनत करनी है, सबको करनी है, मैं भी कर रहा हूँ, तुम भी करो। बस अपना एक माइंडसेट वो बदल दो, माइंडसेट वो प्रोडक्टिव ग्रोथ माइंडसेट ला दो, and you will be at the pinnacle. Mount Everest की चोटी पे पहुंच जाओगे तुम metaphorically. I trust you bro, कर सकता है तू। मेहनत करेंगे, साथ कर रहे हैं हम लोग, ठीक है। चल ग्राइंड सेट करता रहे, माइंड सेट तेरा बदल रहा हूँ मेरी जान।